veg soup हो, tomato soup या फिर palak soup, तीनों soup हमारे बॉडी के लिए बहुत ही हेल्दी है और साथ में इसे बनाना तो बहुत आसान है। तो सर्दियों का मौसम हो या फिर अगर आपको डॉक्टर ने रेकमेंड किया हो या फिर आप weight loss में हैं, तीनों में आप ये soup पी सकते हैं, बच्चों को दे सकते हैं और जितना ये soup टेस्टी होता है ना, उतना ही बनाना आसान होता है।
तो चलिए आज की बहुत ही टेस्टी रेसिपी शुरू करते हैं।
Mix veg soup बनाने के लिए मैंने यहाँ पे सारी सब्जियाँ पहले से काट के रखी है। तो यहाँ पे एक इंच अदरक ले लेंगे, इसे बारीक काट ले, तीन से चार लहसुन की कलियाँ ले लेंगे, गाजर ले लेंगे, मशरूम, यहाँ पे मैंने बंद गोभी लिया है, फ्रेंच बीन्स लिया है, थोड़ा सा ब्रोकली और ये हरा प्याज लिया है। सब्जी आप अपने पसंद के इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि एक पैन में थोड़ा सा बटर डालेंगे। बटर में soup जो है वो ज़्यादा टेस्टी लगता है, लेकिन आप इसकी जगह तेल या घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे ही बटर गर्म हो जाएगा, हम इसमें डाल देंगे ये अदरक और लहसुन और इसे थोड़ा सा भून लेंगे। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो उसे आप स्किप कर सकते हैं यहाँ पे। तो अदरक लहसुन को हमने थोड़ा सा भून लिया है। अब हम इसमें सारी सब्जियाँ एक साथ डाल देंगे। ये देखिए, आप इसमें कोई भी सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं जो आपको पसंद है। आप इसमें गोभी ऐड कर सकते हैं, शिमला मिर्च ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे सब्जियाँ डालने के बाद हम इसे एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। ध्यान रहे soup बनाते वक्त सब्जियों को ज़्यादा पकाना नहीं है, बस एक मिनट के लिए उसका कच्चापन निकाल दिया और उसके बाद हम इसमें पानी डाल देंगे। तो यहाँ पे इतनी क्वांटिटी के लिए हम तीन कप पानी का इस्तेमाल करेंगे। पानी डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक और मिला देंगे। आप इसमें नॉर्मल पानी की जगह वेजिटेबल स्टॉक का यूज़ कर सकते हैं, मतलब सब्जियों के जो डंठल होते हैं ना, उसे उबाल के उसका पानी निकाल दें और उसके बाद उस पानी को इसमें डाल दें। उससे ये soup ज़्यादा हेल्दी और ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो जब तक ये उबल रहा है ना, तब तक हम क्या करते हैं कि एक छोटी चम्मच कॉर्नफ्लोर लेते हैं और उसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसका एक बैटर बना लेते हैं। कॉर्नफ्लोर से soup की थिकनेस और इसका टेक्सचर दोनों इन्हेंस होता है। कॉर्नफ्लोर इसमें ऑप्शनल है, अगर आपको कॉर्नफ्लोर नहीं इस्तेमाल करना है तो बस आप इसमें थोड़ा सा काली मिर्च और नमक डाल के इसे उबाल लें और उसके बाद गर्मा गर्म सर्व करें। तो यहाँ पे कुटा हुआ काली मिर्च या फिर थोड़ा सा काली मिर्च ऐसे जो पाउडर है वो आप डाल दें। काली मिर्च से soup में टेस्ट अच्छा आता है और इम्यूनिटी में भी हेल्प करता है। तो यहाँ पे दो मिनट हो चुके हैं soup को उबलते हुए। तब हम इसमें डाल देंगे कॉर्नफ्लोर का बैटर। तो अगर आपको कॉर्नफ्लोर नहीं पसंद है या आपके पास नहीं है तो आप कॉर्नफ्लोर वाला ये प्रोसेस जो है वो आप स्किप कर सकते हैं। इसकी जगह मैदा का इस्तेमाल नहीं करें। कॉर्नफ्लोर डालने के बाद मैंने इसे दो से तीन मिनट और उबाला और यहाँ पे soup की जो थिकनेस है वो पहले से गाढ़ी हो जाएगी। कॉर्नफ्लोर बस इसे थिक करने का काम करता है, टेस्ट से इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ये देखिए, तो ये हमारा soup जो है वो बन के तैयार हो गया है। तब हम यहाँ पे गैस को बंद कर देंगे और उसके बाद चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसेस में। अगर आपको ये soup रेस्टोरेंट स्टाइल बनानी है तो एक छोटी चम्मच आप इसमें सोया सॉस और एक चौथाई छोटी चम्मच विनेगर डाल दें यहाँ पे। बस उसके बाद एक उबाल आने का इंतज़ार करें और उसके बाद बंद करके सर्व करें। उससे soup का कलर जो है वो थोड़ा डार्क आएगा। तो यहाँ पे ये हमारा soup जो है वो बन के तैयार है। तब हम चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसेस में।
तो यहाँ पे आपने देखा कि ये वेजिटेबल सूप बनाना कितना आसान है और जैसा कि मैंने बताया कि कॉर्नफ्लोर इसमें टोटली ऑप्शनल है। अगर आप हेल्थ पर्पज़ से बना रहे हैं तो आप इसमें कॉर्नफ्लोर को स्किप कर सकते हैं। बस ऐसे ही सब्जियों को पानी में उबालें, थोड़ा सा काली मिर्च और नमक डालें और उसके बाद आप इसे गर्मा गर्म सर्व करें। लहसुन इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर लेके आता है, लेकिन अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप उसकी जगह बस अदरक का इस्तेमाल करें। तो ये हमारा सुपर टेस्टी और बहुत ही हेल्दी veg सूप बन के तैयार है। आप इस सूप को सर्दियों में बनाएं या फिर अगर आपको थोड़ा सा हेल्दी पर्पज़ तो ये हमारा सुपर टेस्टी और हेल्दी veg सूप बन के तैयार हो गया है, जिसे आप सर्दियों में पी सकते हैं या फिर ऐसे नॉर्मल डे में यूज़ कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की soup की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। palak ka soup बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 500 ग्राम palak लिया है। palak के जड़ को काट दें और उसके बाद जो अच्छे पत्ते हैं ना, उसे पानी से अच्छे से धो लें। डंठल साथ में ही रखें, डंठल को नहीं निकालें। अब हम एक पतीले में पानी गर्म करेंगे। तो यहाँ पे एक लीटर के करीब मैंने पानी डाला है। जैसे ही पानी गर्म हो जाएगा हम इसमें ये palak के पत्ते डाल देंगे। तो ध्यान रहे palak की जो डंठल है उसमें ज़्यादा विटामिन मिनरल्स होते हैं तो उसे आप नहीं निकालें। और यहाँ पे ये palak डालने के बाद ना पहले इसे अच्छे से पानी में डुबो दें और उसके बाद मीडियम फ्लेम पे हम इसे दो मिनट तक ऐसे उबलने देंगे। ध्यान रहे palak को ओवर कुक नहीं करना है, नहीं तो पत्तों का रंग जो है वो डार्क हो जाएगा। बस पत्ते सॉफ्ट हो जाए, हमें इसे इतना ही पकाना है। ये देखिए, तो आप चाहिए तो इसे निकाल के बर्फ़ वाले पानी में रख सकते हैं या फिर डायरेक्ट ऐसे स्ट्रेनर में निकाल लें और उसके बाद थोड़ा ठंडा हो जाने दें। उसके बाद हम इसका पेस्ट बनाएंगे। तो अगर आपको palak का कलर हरा रखना है ना, जब palak पनीर वगैरह बनाए तो, तो यहाँ पे palak को ऐसे ब्लांच करने के बाद थोड़े से बर्फ़ के पानी में रख दे तो उसका कलर मेंटेन रहता है। तो यहाँ पे palak को मैंने बिना पानी के ऐसे पीस लिया है, ये देखिए। अब हम चलते हैं सूप बनाने के प्रोसेस में। तो सूप बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई में थोड़ा सा बटर डाल दिया। बटर डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे दो लवंग, एक तेज़पत्ता डाल देंगे और इसके साथ एक छोटी चम्मच बारीक कटी हुई अदरक और एक छोटी चम्मच बारीक कटी हुई लहसुन डाल देंगे। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो उसे स्किप कर सकते हैं। लहसुन अदरक को हम बटर में भून लेंगे और इसके बाद ये जो palak का पेस्ट हमने बनाया ना वो इसमें डाल देंगे। तो यहाँ पे palak का जो पेस्ट है वो आपको थिक दिख रहा होगा। तो अब हम इसमें पानी डालेंगे और इसकी थिकनेस को कम करेंगे। तो पानी हमें हिसाब से डालना है, एक ही बार ज़्यादा पानी नहीं डालें। तो पहले मैंने एक कप पानी डाला, इसे ऐसे मिला दिया और इसके बाद हम आधा कप या एक कप जितनी ज़रूरत है उसके हिसाब से पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने आधा कप पानी और डाला है। तो टोटल मैंने यहाँ पे डेढ़ कप पानी डाला है इतने palak के लिए। अब हम क्या करेंगे, इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे कुटा हुआ काली मिर्च या फिर काली मिर्च का पाउडर। सूप में काली मिर्च का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पे काली मिर्च डालने के बाद इसे ऐसे मिला दे और उसके बाद इसे उबलने के लिए छोड़ दे। आधे से एक मिनट ही आप इसे उबालें, ज़्यादा नहीं पकाएं। तो यहाँ पे सूप जो है वो हमारा ऑलमोस्ट डन है। तो अब हम इसमें डाल देंगे कॉर्नफ्लोर। तो अगर आपको कॉर्नफ्लोर नहीं पसंद है तो कॉर्नफ्लोर को स्किप कर सकते हैं। कॉर्नफ्लोर डालने से सूप की थिकनेस बहुत अच्छी होती है। जैसे रेस्टोरेंट वगैरह में सूप पीते हैं ना, तो उसमें आप देखेंगे कि उसका टेक्सचर बहुत ही अलग होता है, तो उसमें कॉर्नफ्लोर का इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पे एक छोटी चम्मच कॉर्नफ्लोर को मैंने पानी में मिला के डाल दिया है और ये हमारा सूप जो है वो बन के तैयार हो गया है। तो इससे ज़्यादा इसे नहीं पकाना है, ये देखिए।
कॉर्नफ्लोर डालने के बाद बस इसमें एक उबाल आने दें या फिर आधे मिनट के लिए पका सकते हैं। तो ये हमारा बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी palak soup जो है वो बन के तैयार हो गया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे फ्रेश क्रीम। तो फ्रेश क्रीम जो है वो गैस बंद करने के बाद डालें। दो बड़े चम्मच मैंने फ्रेश क्रीम डाला है। क्रीम जो है वो कभी कभी गर्म चीज़ में फट जाती है तो मैं हमेशा क्रीम को गैस बंद करने के बाद ही ऐड करती हूँ, चाहे वो मसाले हो या फिर ऐसे soup हो। तो ये हमारा super tasty restaurant style palak soup जो है वो बन के तैयार हो गया है। ये देखिए, अगर आपके पास फ्रेश क्रीम नहीं है तो आप दूध की मलाई को फेंट के अच्छे से डाल सकते हैं या फिर उसे स्किप भी कर सकते हैं। हेल्दी बनाना है तो बस palak ka soup ऐसे ही बनाएँ, कॉर्नफ्लोर को भी नहीं यूज़ करें और क्रीम भी चाहिए तो स्किप कर सकते हैं। तो ये हमारा सुपर टेस्टी और बहुत ही आसान palak ka soup बन के तैयार हो गया है। आप इसे गर्मा गर्म सर्दियों में ज़रूर बनाएं और इसे बनाने के लिए ना आपने देखा कि ज़्यादा मेहनत भी नहीं है।
tamatar ka soup बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आधा किलो यानी 500 ग्राम टमाटर लिया है। टमाटर को धो के मैंने ऐसे बड़े टुकड़ों में काट लिया है, मतलब एक टमाटर के छः टुकड़े कर लिए। अब हम इन टमाटर को ऐसे प्रेशर कुकर में डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें पानी डालेंगे, तो ज़्यादा पानी नहीं डालें, आधा कप के करीब आप इसमें पानी डालें और इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे। तो एक चौथाई छोटी चम्मच नमक डाला मैंने, इसे ऐसे मिला दे। अब हम प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा के मीडियम फ्लेम पे दो से तीन सीटी आने तक उबाल लेंगे। प्रेशर कुकर की जगह आप इसे नॉर्मल बर्तन में भी उबाल सकते हैं, नहीं तो माइक्रोवेव भी कर सकते हैं दो से तीन मिनट के लिए। प्रेशर कुकर में हम इसे तीन सीटी आने तक उबाल लेंगे और जैसे ही तीसरी सीटी लगेगी गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा हो जाने के बाद खोल देंगे। तो यहाँ पे टमाटर को हमने उबाल लिया है, ये देखिए। तो यहाँ पे ना हम टमाटर का छिलका नहीं निकालेंगे, हम इसे ऐसे ही ब्लेंड कर लेंगे। अगर आप ऐसे आधे आधे करके टमाटर उबाल रहे हैं तो उसका छिलका आप निकाल सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, इसे ऐसे ढक्कन लगा के ब्लेंड कर लेंगे। अब हम इस टमाटर के पेस्ट को छान लेंगे। उससे क्या होगा, जो हमारा soup है वो बहुत ही स्मूथ होगा। तो अगर आप छिलका निकाल के ऐसे ब्लेंड करेंगे ना तो बीज तो रह ही जाते हैं, तो बाद में भी आपको छानना पड़ेगा। तो उससे अच्छा ये है कि आप इसे डायरेक्ट ऐसे पीस लें। थोड़ा सा पानी डाला मैंने जार में और पीसने के बाद हम क्या करेंगे, इसे छान लेंगे। तो इससे क्या होगा, जो छिलका है वो भी निकल जाएगा, जो बीज है वो भी निकल जाएंगे। तो यहाँ पे स्ट्रेनर में थोड़ा सा ऐसे रब करके स्पून से इसे निकाल लें। टमाटर की प्यूरी आप इस तरीके से बना के रख सकते हैं और आप इसे रेफ्रिजरेट करके जब आपको soup बनाना है या करी बनाना है तो उसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारी प्यूरी रेडी है। अब हम क्या करेंगे, एक पैन में आधी बड़ी चम्मच बटर डाल देंगे। बटर में ही soup जो है वो ज़्यादा अच्छा लगता है। दो लवंग डाल दें और इसके साथ आधे इंच दालचीनी डाल देंगे, एक तेज़पत्ता डाल दें। अब हम इन सबको थोड़ा सा भून लेंगे ताकि जो लौंग और ये तेज़पत्ते का फ्लेवर है ना वो बटर में आ जाए। इसके बाद ये जो टमाटर हमने छान के रखा है वो डाल देंगे और इसकी कंसिस्टेंसी को थोड़ा सा थिन करने के लिए हम इसमें पानी डालेंगे। तो यहाँ पे एक कप पानी डाला मैंने, मिला दे ऐसे।
अब हम क्या करेंगे, इसे उबलने के लिए छोड़ देंगे। तो दो मिनट तक मैंने यहाँ पे टमाटर की प्यूरी को ऐसे उबाल लिया है। बहुत ही अच्छी खुशबू आती है जो लौंग और दालचीनी वगैरह हमने डाला है ना उससे। तो अगर आपको ऐसे हेल्दी वर्जन में खाना है तो आप इसे ऐसे खाएँ, और अगर आपको थोड़ा रेस्टोरेंट वाला soup बनाना है ना तो आप क्या करें कि एक बड़ी चम्मच आप इसमें कॉर्नफ्लोर ले लें, इसे पानी से ऐसे मिक्स करें और उसके बाद इसे हम डाल देंगे इस soup में। तो यहाँ पे जो होटल वगैरह में soup बनता है ना, बस इसमें ये कॉर्नफ्लोर ही जाता है और कुछ भी स्पेशल नहीं रहता है। तो अब हम इसमें डाल देंगे नमक। ध्यान रहे टमाटर को उबालने में भी हमने नमक डाला था, तो नमक का इस्तेमाल यहाँ पे कम करें। थोड़ा सा कुटा हुआ काली मिर्च डाल दें। काली मिर्च soup में बहुत अच्छा टेस्ट लेके आता है, साथ में ये इम्यूनिटी बढ़ाने में भी हेल्प करता है। तो यहाँ पे इसे मैंने मिला दिया। अब हम इसे क्या करेंगे, डेढ़ से दो मिनट तक उबलने देंगे। बस हमारा soup जो है वो बन के तैयार हो जाएगा। तो ये हमारा सुपर टेस्टी टमाटर का soup जो है वो बन गया है। ये देखिए कितना स्मूथ टेक्सचर आया है ना। तो आपने देखा इसे बनाना कितना आसान है, कितने कम सामान से सुपर टेस्टी एकदम होटल जैसा soup घर पे बना सकते हैं और ये soup बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। तो सर्दियों के मौसम में क्यों ना गर्मा गर्म soup ऐसे घर पे बनाएँ और अपनी फैमिली को दें ताकि उनके लिए हेल्दी भी हो और साथ में खाने में कुछ नया हो रोज़। तो यहाँ पे soup डालने के बाद ना आप इसमें क्या कर सकते हैं, थोड़ा सा क्रीम से गार्निश कर सकते हैं। वैसे क्रीम इसमें ऑप्शनल है, लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि अगर आपको रेस्टोरेंट स्टाइल अगर किसी को सर्व करना है या थोड़ा स्टाइल में करना है तो आप फ्रेश क्रीम जो है ना वो इसके ऊपर ऐसे घुमा दें। बस जलेबी बनानी है और कुछ भी नहीं। और लास्ट में थोड़ा स्टाइल मारेंगे ना, ये पुदीने के पत्ते या फिर बेसिल लीफ जो है वो इसके ऊपर रख दे ऐसे। तो ये हमारा सुपर टेस्टी और बहुत ही अमेजिंग टमाटर का healthy soup जो है वो बन के तैयार हो गया है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें।